हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the aim study point में। जैसा कि आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स कि मेरा air force X Y group and navy SSR का जीके का मिक्स क्वेश्चन का सीरीज चल रहा था, जिसमें हम पार्ट फाइव नंबर तक का ऑलरेडी जीके का क्वेश्चन आप लोग को कवर करवा दिए हैं। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आप लोग को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर एक एक वीडियो को वॉच कर सकते हैं। ये मेरा पार्ट सिक्स नंबर का जीके का सीरीज है फ्रेंड्स, जिसको आपको लास्ट तक देखना है और वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। और जीके का क्वेश्चन को पहले खुद से सॉल्व करने का कोशिश करना है फ्रेंड्स। अगर नहीं हो पाता है तो जो हम बताते हैं उसको ध्यान से सुनना और समझना है। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा बातें ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग से एक बात करना चाहेंगे, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो कराऊँ फ्रेंड्स इसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स, भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग निम्न में से कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग निम्न में से कौन सी है? चेनानी नासरी सुरंग, पीर पंजाल सुरंग, रोहतांग सुरंग या जवाहर सुरंग? तो इसका राइट आंसर होगा friends option number A, Chenani Nashri सुरंग। चेनानी नासरी सुरंग को एक नाम से और जाना जाता है फ्रेंड्स, कौन सा नाम है? पानी टॉप सुरंग, सॉरी पटनी टॉप सुरंग के नाम से भी इसे जाना जाता है। किसे? चेनानी नासरी सुरंग को पटनी टॉप सुरंग के नाम से भी जाना जाता है। बात कर ले फ्रेंड्स, चेनानी नासरी सुरंग या पटनी टॉप सुरंग कौन सा शहर में स्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। कौन सा राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। बात कर ले फ्रेंड्स, इसकी टोटल लंबाई कितनी है? तो इसकी टोटल लंबाई 9.28 किलोमीटर है। कितना है? 9.28 किलोमीटर। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आ गया है, निम्न में से किस स्थल को मृतकों का टीला कहा जाता है? I hope कि इसका राइट आंसर आप लोग को पता होगा। हड़प्पा को, मोहनजोदाड़ो को और कालीबंगा को या धौलावीरा को। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स मोहनजोदड़ो को। बात कर ले मोहनजोदड़ो की खोज कब की गई थी? तो मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में की गई थी। और किसने किया था फ्रेंड्स? तो राखल दास बनर्जी ने किया था। किसने किया था? राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज कब किया था? 1922 ईस्वी में किया था। और मोहनजोदड़ो को किस नाम से जाना जाता है? मृतकों का टीला के नाम से भी इसे जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पंपास घास की मैदान कहाँ स्थित है? तो पंपास घास की मैदान कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? अर्जेंटीना में स्थित है। पंपास घास के मैदान को हार्ट ऑफ अर्जेंटीना भी कहा जाता है, यानी अर्जेंटीना का हृदय कहा जाता है किसे? पंपास घास के मैदान को। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका right answer H J Saraswat, H J Kania, S S Sikri या फिर वाई पी चंद्रचूड़। तो इसका राइट आंसर होगा friends option number B, एच जे कानिया। बात कर ले फ्रेंड्स सर्वोच्च न्यायालय के अभी वर्तमान के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान के मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई जी है। कौन है? रंजन गोगोई। कौन? रंजन गोगोई। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो पीतल किसकी मिश्र धातु है? C U plus Z N, L plus M G, C U plus L plus Z N या फिर सी you plus S N. तो इसका राइट आंसर होगा friends option number A, copper plus zinc. यानी पीतल किसकी मिश्र धातु है? Copper plus zinc. और इसमें जिंक, कॉपर की मात्रा कितनी होती है फ्रेंड्स? कॉपर की मात्रा 70% होती है तथा जिंक की मात्रा कितनी होती है? जिंक का मात्रा आपका 30% होता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन 2019 में कहाँ किया गया? जो खेलो इंडिया गेम हुआ था फ्रेंड्स वह 2019 में हुआ था और कहाँ किया गया था? तो कहाँ किया गया? इसका राइट आंसर पुणे में। मतलब खेलो इंडिया 2019 में जो गेम हुआ था उसका आयोजन पुणे में किया गया था। पुणे कौन सा शहर में पड़ता है फ्रेंड्स? तो पुणे आपका महाराष्ट्र में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में। आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है friends? M S DOS, M S Word, Linux या विंडोज। तो आपका विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, Linux operating system and M S Word, sorry M S DOS. M S DOS भी क्या आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, लेकिन एम एस वर्ड क्या है फ्रेंड्स? एम एस वर्ड आपका एक सॉफ्टवेयर है, ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स? राष्ट्रपति के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो राष्ट्रपति के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है फ्रेंड्स? 18 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष या 35 वर्ष। तो इसका right answer option number D होगा। राष्ट्रपति के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है फ्रेंड्स? तारों के समूह को क्या कहा जाता है? तो तारों के समूह को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आकाश गंगा। तारों को समूह को क्या कहा जाता है? आकाश गंगा कहा जाता है। आप लोग याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सर्वदाता रक्त ग्रुप वाले व्यक्तियों को क्या कहा जाता है? तो सर्वदाता रक्त ग्रुप वाले व्यक्तियों को क्या कहा जाता है friends? Option number D, O. तो देखिए सर्वदाता, सर्वदाता रक्त वाले व्यक्तियों को क्या होता है? ओ ब्लड ग्रुप होता है। और सर्व जो सर्वग्राही, जो सभी, सर्वदाता का मतलब क्या होता है फ्रेंड? जो सभी को अपना ब्लड दान दे सकता है, जो अपना ब्लड सभी को दे सकता है, वो सभी व्यक्तियों का ब्लड ग्रुप क्या होता है? तो वो सभी ब्लड, वे सभी व्यक्तियों का ब्लड ग्रुप ओ होता है। और जो सभी ब्लड ग्रुप वाले व्यक्तियों से ले सकता है, जो सबको, चाहे कोई व्यक्ति का ए रहे, बी रहे, कुछ भी रहे, सभी से कोई ले सकता है, उसे क्या कहते हैं? ए बी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं फ्रेंड? सर्वग्राही। ए बी को क्या कहते हैं? सर्वग्राही। एंड ओ को क्या कहते हैं? सर्वदाता। यानी इसको क्या कहते हैं? डोनर कहते हैं और इसको रेसिपिएंट कहते हैं। और बात कर ले ए और बी का, तो ए वाला सिर्फ ए से ही लेगा और ए को ही देगा, और बी वाला बी को ही देगा और बी से ही सिर्फ लेगा, और ओ वाला ए को भी दे सकता है और बी को भी दे सकता है और ए बी को भी दे सकता है। लेकिन यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ए बी जो है ए बी सभी से ले सकता है, तीनों से ले सकता है, ए बी तीनों से ले सकता है, लेकिन दे किसी को नहीं सकता। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बिजली के बल्ब में कौन सी गैस पाई जाती है? तो बिजली के बल्ब में कौन सी गैस पाई जाती है फ्रेंड्स? I hope कि इसका राइट आंसर आप लोग को पता होगा, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन या अक्रिय गैस। तो आप लोग कहेगा सर बिजली के बल्ब में अक्रिय गैस पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स, नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है फ्रेंड्स? कोलकाता में, दिल्ली में, मुंबई में या फिर अहमदाबाद में? तो इसका राइट आंसर होगा दिल्ली में। क्या है? दिल्ली में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सेंटियागो की राजधानी कहाँ है? तो सेंटियागो की राजधानी कहाँ है फ्रेंड्स? इक्वाडोर, ब्राजील या सूरीनाम या फिर चिली। तो सेंटियागो की राजधानी आपका राइट आंसर होगा चिली। सेंटियागो की राजधानी कहाँ है? चिली में, आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जसपाल राणा किस खेल से संबंधित है? तो जसपाल राणा किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स? मुक्केबाजी से, हॉकी से, निशानेबाजी से या तैराकी से? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा option number C, Jaspal Rana निशानेबाजी से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? I hope कि इसका राइट आंसर आप सभी को पता होगा। अगर आप लोग को पता है तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, नहीं आता है कोई दिक्कत नहीं, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए इसका आंसर हमको पता नहीं, आप हमको बता दीजिए, हम आपको कमेंट बॉक्स में जरूर रिप्लाई देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, माउंट आबू पर, माउंट आबू पर कौन सा मंदिर स्थित है? तो माउंट आबू पर कौन सा मंदिर स्थित है फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? बौद्ध मंदिर, जैन मंदिर, सूर्य मंदिर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा बौद्ध मंदिर। माउंट आबू पर बौद्ध मंदिर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, संयुक्त राष्ट्र संघ के मूल्य सदस्य थे। संयुक्त राष्ट्र संघ के मूल्य सदस्य कितने थे? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राष्ट्र संघ के इक्यावन मूल सदस्य थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वायुसेना का ट्रेनिंग कमांड का मुख्यालय कहाँ है? तो वायुसेना का ट्रेनिंग कमांड का मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? I hope कि आप लोग को इसका आंसर पता होना चाहिए। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बेंगलुरु। वायुसेना के ट्रेनिंग कमांड का मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? बछेंद्री पाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? तो अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि थे फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या? इसका राइट आंसर फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा option number C Alauddin Khilji. Amir Khusro किसका दरबारी कवि था फ्रेंड्स? अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था। आई होप कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स, इसे एक लाइक कर दीजिए एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो कराऊं फ्रेंड्स इसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।
Very good.